पशु को चोट लग गया है या पैर में मोच आ गया है, पशु लंगड़ा के चलता है। दोस्तों चोट लगने की वजह से पशु को कोई भी दिक्कत आ रही है, कोई भी परेशानी आ रहा है जो कि चोट लगने की वजह से हो रहा है, तो दोस्तों हम कुछ homoeopathic medicine के बारे में बताएंगे जिससे पशु बहुत जल्द ही ठीक हो जाएगा। तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल Medicine Gk में। दोस्तों अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो ये है मेरा व्हाट्सएप नंबर, इस नंबर पर आप मैसेज करें। दोस्तों गाय हो या भैंस हो, कोई भी पशु को चोट लगने की वजह से कोई भी परेशानी हुई, कोई भी दिक्कत आ रहा है, तो दोस्तों आप Arnica 200, Hypericum 200 और Rhus Tox 200 यह तीन दवा का उपयोग करें, पशु बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। चोट लगने की वजह से गाय लंगड़ा के चल रहा है या पैर में बहुत ज़्यादा सूजन हो गया है, जो कि चोट लगने से वजह से कोई भी पशु को दिक्कत हो रहा है, तो यह तीन दवा का उपयोग करें, पशु बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। दोस्तों यह तीनों दवा में से पशु को दिन भर में 3 बार करके 10 बूंद करके पिलाइए। दोस्तों चोट लगने की वजह से अगर फ्रैक्चर हो गया है तब आप Symphytum दवा का उपयोग करें। Symphytum दवा हड्डी जोड़ने में बहुत ही बढ़िया काम करता है, तो Symphytum 200 दवा को 10 बूंद दिन भर में 3 बार कर पशु को पिलाए, पशु बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। दोस्तों इसके साथ Calcarea Phos 6 भी दवा दीजिए, उसमें से 10 गोली 3 बार कर पशु को खिलाए, बहुत जल्दी पशु ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों चोट लगने की वजह से अगर कोई भी परेशानी हो गई है या फ्रैक्चर हो गया तो यह सब दवा का उपयोग कीजिएगा तो पशु बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। दोस्तों यह वीडियो सिर्फ आपकी जानकारी के लिए बनाया गया था। वीडियो अच्छा लगा और जानकारी अच्छी मिली हो तो वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें, और हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। homoeopathic medicine की जानकारी आप लोगों को हमेशा मिलता रहेगा।